अध्याय 4 श्लोक 25 भगवत गीता। दैवम् एवापरे यज्ञं योगिनः पर्युपास्यते, ब्रह्माग्नावपरे यज्ञं यज्ञेनैवोपजुह्वते। अनुवाद। कुछ योगी जन सांसारिक पदार्थों की आहुति देकर यज्ञ द्वारा देवताओं की पूजा करते हैं। अन्य योगी जन जो वास्तव में आराधना करते हैं, वे परम सत्य ब्रह्म रूपी अग्नि में आत्म आहुति देते हैं। व्याख्या। जैसा कि हमने आपको पिछले अध्यायों में बताया था कि सांख्य का मार्ग ही परम मार्ग है, परंतु उसे अर्जुन न समझ पाया। इसी कारण गीता आगे बढ़ी तथा योगेश्वर श्री कृष्ण ने कर्मयोग का मार्ग सुझाया। तो इस श्लोक में भी योगेश्वर श्री कृष्ण दो मार्गों की बात कर रहे हैं, किंतु स्मरण रहे इन दोनों मार्गों का ध्येय एक ही है, परमात्मा तक पहुंचना। यज्ञ अपनी भौतिक प्रकृति से ऊपर उठने का प्रतीक है, चाहे कर्म योग द्वारा या ज्ञान योग द्वारा। योगी यज्ञ करके देवताओं को प्रसन्न करते हैं या फिर परम ब्रह्म परमात्मा को। वे या तो यज्ञ में भौतिक वस्तुओं की आहुति देते हैं या फिर आत्म आहुति अर्थात स्वयं की आहुति देते हैं। सतही तौर पर इन सब में विभिन्नता दिखाई पड़ती है, परंतु वास्तविकता में सभी यज्ञ परमात्मा से एक होने के लिए ही किए जाते हैं। इसे बहुत साधारण उदाहरण द्वारा समझाया जा सकता है। यज्ञ के लिए आहुति की आवश्यकता होती है, तो या तो मनुष्य को ज्ञात हो कि स्वयं को हानि पहुंचाए बिना आत्म आहुति कैसे दी जाती है, नहीं तो मनुष्य को अन्य भौतिक वस्तुओं की आहुति देनी पड़ती है। जैसा कि हम सब जानते हैं कि देवी के मंदिरों में ज्यादातर दैनिक रूप से पशु बलि दी जाती है, क्योंकि देवी के स्पंदन को अविचल रखने के लिए जीवन के बहुत सारे प्रवाह की आवश्यकता होती है। तो या तो मनुष्य आत्म आहुति देने का ज्ञान रखता हो, अन्यथा उसे किसी न किसी प्राणी की आहुति देनी ही होती है। जिसके कर्म यज्ञ समान परमात्मा को अर्पित हो जाते हैं, उसका पूरा जीवन ही यज्ञ हो जाता है। वो स्वयं यज्ञ का कुंड बन जाता है, स्वयं का सर्वस्व समर्पित कर स्वयं आहुति भी बन जाता है। उसका मैं नष्ट हो जाता है तथा अहंकार भी स्वाहा हो जाता है।